वेल्कम टूबर यूटूब चैनल एच्वी जॉप जानकारी जिसमें आज हम बात करने वाले हिमाचल प्रदेश जनल नौलेज 2020 के बारे में जिसमें हमारा फर्स्ट कुश्चिन है सतलूज नदी का उद्गम स्तुरूत जो है वो क्या है तो यह उद्गम स्तुरूत जो है वो मांसरोवर बड़ा बंगाल बारलाच्चा या ब्यासकुंट तो इसमें जो है वो मांसरोवर राइट अंसर है नेक्स्ट कुश्चिने हमाचल प्रदेश की किस नदी को कालंदी कहा जाता है अप्शने सतलूज यमुना चेनाब और रावी तो इसका सही उतर है यमुना की कुछु या फिर कांगडा में तो इसका राइट अंसर है किनौर में जो है वो नाकोजील आती हैह'. नेक्स्ट Q són गर्मपानी का कुंट मनीकर्ण जो है इसका राइट अन्सर हैमी में या मारू अरवन्हे चंबर्यस्ट की स्थावना की थी नेक्स्ट कोस्टी ने महमोंद गजनवी ने कांगड़ा के लिए में कब लुट-पाठ की थी तो एक nelbys Sunday में जो है वह मौहमंत गजल्मने कांगरा के लिए पर लूटकाइट की थी और यह स्तारा अकर्मन जो मौहमंत कईनवैं ने कभल पर לאप मौहिसे में तो इसका रायट हंसर है 137 poi में का नेक्स्ट कुछ्चन है 17 1700 sobी में हमिरपूर सार की स्थापना किस ने की तो ये हमीर जईंद्र ने जो या हमिरपूर की स्थापने की थी 1700 legitim में और देस्थ कोष्ट्ट में दसवी स्ताबडी में किसने बसाया था तो ये, सहिल बर्मन ने जो है वो दसवी स्ताबडी 926 इस में जो है वो, چंबा सर की स्तापना की थी और इसने अपनी पुतरी चंपावती के नाम पर जो है हो चंपा चंबा सर का नाम रखा था नेक्स्ट कोश्चिन है दुनिया का सरवादिक उन्चाई परस्तित क्रिकेट मैदान कहा है तो ये हमारे चाहल में है चाहल जो है उसका राइट अंसर है नेक्स्ट है आट्वी स्थाबदी में बनने नेना देवी मंदीर का संस्तापक जो हो कौन है तो इसका राइट अंसर है वीर्चंद वीर्चंद जो है वो नेनादेवी मंदीर का संस्तापक है नेक्स्ट कुष्चिन है कांडाघाट रियासत को मुगल समराज्य में कब मिलाया गया तो ये 1620 इस्वी में जो है वो कांडाघाट रियासत को मुगल समराज्य में मिलाया गया नेक्स्ट कोश्चिन है राज्य का पहला टेक्स्टाइल पार्क जो है किस जिले में है तो ये हमारा उन्ना जिले में है राइट अंसर टेक्स्टाइल पार्क जो है उन्ना जिले में है कानिका चंद्रधर सर्मा गुलेरी का स्मंद किस जिले से है तो ये जो है वो कांग्रा जिले से है और इनकी लिखी गई बुक्स जो है उसने कहा ये काफी बार पूछा गया कोश्चीन है कांग्रा से समंधित है चैंदरधर सर्म गुलेरी नेक्स्ट कोश्चीन है हिमांचल में किस जिले जनसंख्या घनत्वा सबसे कम है तो ये लाउल्स पीती में जनसंख्या घनत्वा सबसे कम है नेक्स्ट कोश्चिन है हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी रदी कौन से है तो ये सतलुज है जो 320 किलोमेटर की दूरी ताय करती है हिमाचल प्रदेश में नेक्स्ट कोश्चिन है अद्रक उत्पादन में कौन सा जिला जो हो सिर्स में है तो सिर्मा जो हो अद्रक उत्पादन में हिमाचल प्रदेश का शिर्स जिला है नेक्स्ट कोश्चिन है एसी अगर सबसे बड़ा मतस्य उत्पादन केंद्र देवली किस जिले में है तो यह बिलासपूर जिले में है जो हो मतस्य उत्पादन केंद्र देवली जो हो बिलासपूर जिले में है नेक्स्ट बोत्जीन हे, हिमाचल प्रदेस का सबसे कम साकसर जिला कौन सा है, तो ये आपका चम्बा जिला जो हैे, सबसे कम साकसर जिला है नेक्स्ट है, सिम्बला में पलिवार फेल कारी कब पहुंची तो ये आपकी 1906 में नेक्स्ट कोश्च ने सूप्रसित इत्यासकार वो लेखक वीपिंग चंदर जो है वो किस जिले से समंदित हैं तो यह जो है वो कांगणा जिले से समंदित हैं नेक्सट आइ मारकंडडा घड जो हो हीमाचल पर्देश के किस जिले में बहती है तो यह सिर्मोर जिले में बहती है नेक्सट आइ कमरुनाग जanken मंडी जिले जाए कौन सी सचयल मिस्तित है तो यह चच्छियोट में है नेक्स्ट कुछ ने हिमाजल प्रदेश सबसे पुरानी पांडूली पी कहां मिली तो यह सोलन में जो है हूँ सबसे पुरानी पांडूली पी मिली इस एक साथ ही यह वीडियो यहीं पिस्मापत होती है और आपको हमारे दोर दी जैनुवल जैन करें अच्छे लग रहे हैं तो लाइक, सेर, सबस्क्राइब जरूर कीजिए और वैल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा जिससे अपकमिंग वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे ल आपको मिले मिल दें नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैन जैभारत